दोस्तों, बॉलिवूट की खुबसूरत अदाकारा मुम्तास के दिवाने तो बहुत थे लेकिन मुम्तास ने जिसे प्यार किया और जिसे अपना हमसफर बनाना चाही उनसे ही उन्हें हमेशा के लिए दूर होना पड़ा आखिर किस वचे से मुम्तास का प्यार अधुरा रह गया आईए हम आपको बताते हैं मुम्तास हिंदी सी नहें जगत की एक ऐसी अभिनीद्री जिनके प्यार में न सिर्फ उनके करोडों फैंस दिवाने थे बल्कि बॉलिवूड इंडस्ट्री के कहीं दिक्कस सितारे भी उनके कायल थे कभी स्टन्ट अक्टरेस के तौर पर मशहूर मुम्तास के साथ काम नहीं करने की चाहत रखने वाले सितारे भी तब उनके दिवाने हो गए थे जब मुम्तास ने साबित कर दिया कि वो लीड अक्टरेस के तौर पर भी धमा का कर सकती है बेमिसाल, खुबसूर्ती और शानदार एक्टिंग हुनर की मालकिन मुम्तास के चाहने वाले तो अनेकों थे लेकिन जिनसे मुम्तास को प्यार हुआ और जिनके साथ उन्होंने घर बसाने की ख्वाहिश की उनसे ही उन्हें हमेशा के लिए दूरी बनानी पड़ गई आखिर क्यों पूरी नहीं हो पाई थी मुम्तास की लव स्टोरी आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी फैंस तो फैंस साथ ही अपने साथ काम करने वाले अक्टर्स को भी अपना दिवाना बनाने वाली मुम्तास के अनेकों किस्से मशूर है उनसे प्यार करने वाले अक्टर्स की लिस्ट लंबी है लेकिन उनका पहला प्यार बने थे शमी कपूर जो इनके क्रश भी थे बाद में शमी कपूर को भी मुम्तास से प्यार हुआ और उन्होंने तो मुम्तास को शादी का प्रपोजल भी दे दिया था लेकिन शमी कपूर की एक शर्ट ने मुम्तास को अपने प्यार की कुर्बानी देने पर मचपूर कर दिया दरेसल 1967 में शमी कपूर की पतनी गीता बाली का दिहान्थ हो गया था जिसके बाद वो काफी अकेले पड़ गए थे उनके परिवार वालों की इच्छा थी कि शमी कपूर के बच्चों की देख भाल के लिए शमी कपूर दूसरी शादी कर ले क्योंकि बच्चों को मा का प्यार चाहिए था इसी दोरान शमी कपूर फिल्म ब्रह्मचारे की शूटिंग करने में लगे थे इस फिल्म में उनके साथ एक्ट्रेस मुम्तास थी फिल्म की शूटिंग के दौरान ही एक दिन मुम्तास ने शमी कपूर से अपने प्यार का इकरार कर दिया मुम्तास की बात सुनकर शमी कपूर के मन में उम्मीद की किरन जाग उठी और कुछी दिनों में शमी कपूर को भी मुम्तास से प्यार हो गया इसके बाद उन्होंने बात को आगे बढ़ाते हुए मुम्तास को शादी का प्रपोसल दे दिया लेकिन इसके साथ ही उन्होंने ये शर्ट भी रख दी कि शादी के बाद वो फिल्मों में काम नहीं कर सकती है शमी कपूर की इस बात को सुनकर मुम्तास को काफी ज्यादा हैरानी हुई शादी का ये प्रपोसल और उस शर्त को सुनकर मुम्तास काफी सोच में पड़ गई थी और आखिरकार उन्होंने शादी को छोड़ कर अपने करियर को चुनना सही समझा